तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप ऑनलाइन कोर्स बनाना चाहते हैं, ऑनलाइन कोर्स बना चुके हैं या बनाने वाले हैं, प्लान कर रहे हैं, तो कौन सा ऑनलाइन कोर्स आपको बनाना चाहिए जिसको आप आसानी से सेल कर सकते हैं और जो प्रॉफिटेबल है। एक ऑनलाइन कोर्स का Profitability बहुत सारे फैक्टर्स को भी डिपेंड करता है। सबसे पहला चीज़ कि टॉपिक क्या है, उसका डिमांड क्या है, आपका एक्सपर्टीज कैसा है और आपका जो कंटेंट आपने तैयार किया है वो आपने किस तरीके से तैयार किया है, आपका Target Audience कितना बड़ा है, कितना छोटा है और मार्केटिंग में आपको कितना एफर्ट डालना पड़ेगा और मार्केट में कितना डिमांड है। सिंपल चीज़ है, सप्लाई एंड डिमांड पे आपको थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा। पर इसके बाद भी ऐसे बहुत सारे जॉनर हैं जिसमें आप कोर्सेज बना सकते हैं जिसको आप बहुत ही आसानी से सेल कर सकते हैं, जिसका हमेशा आपका डिमांड हमेशा ज़्यादा रहता है। सबसे पहला चीज़ है बिजनेस एंड Entrepreneurship. तो अगर आप बिजनेस स्किल सिखाते हैं जैसे मार्केटिंग, सेल्स, मैनेजमेंट, इसका बहुत ही ज़्यादा डिमांड होता है, तो ये कोर्सेज आप बना के ऑनलाइन में सेल कर सकते हैं। आप वर्नाकुलर लैंग्वेजेस, हिंदी, इंग्लिश, बांग्ला अपनी भाषा में उसको सिखा सकते हैं, बना सकते हैं और ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। दूसरा हो जाता है हेल्थ एंड वेलनेस। यहाँ पे जैसे आपको पता है कि लोगों का जो जागरूकता है वो बढ़ रही है पर्सनल हेल्थ वेलनेस के बारे में, तो यहाँ पे अगर आप कोर्सेज बनाते हैं न्यूट्रिशन, फिटनेस, माइंडफुलनेस के बारे में, तो ये भी एक बहुत ही अच्छा प्रॉफिटेबल डोमेन है, प्रॉफिटेबल नीश है, प्रॉफिटेबल जॉनर है जिसको आप बहुत ही आसानी से सेल कर सकते हैं। तीसरा जो डोमेन है वो है टेक्नोलॉजी एंड प्रोग्रामिंग। अगर आपके पास ऐसा स्किल है जहाँ पे आप सिखा सकते हैं programming, web development, data science, तो इसका डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। जैसे एआई आ चुका है तो इसके डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है क्योंकि टेक्नोलॉजी ग्रो कर रहा है, टेक्नोलॉजी इवॉल्व कर रहा है, तो हर एक बंदा जो है आप खुद को अप टू डेट रखना चाहता है। तो अगर यहाँ पे अगर आप टेक्नोलॉजी और प्रोग्रामिंग के ऊपर कोर्सेज बना सकते हैं तो उसका डिमांड आपका सदाबहार रहता है। चौथा चीज़ जो आप सिखा सकते हैं वो है क्रिएटिव आर्ट। अगर आप photography, videography, graphic designing, video editing, anchoring, ये सारी चीज़ें अगर आप सिखा पाते हैं, because these are creative skills, तो यहाँ पे भी इसका भी डिमांड है। आर्टिस्टिक एबिलिटी अगर आपके पास है, अगर आप ये कोर्सेज बनाते हैं इन टॉपिक के ऊपर, तो ये एक बहुत ही प्रॉफिटेबल नीश हो सकता है, एक बहुत ही प्रॉफिटेबल डोमेन हो सकता है जहाँ पे आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। नेक्स्ट हो जाता है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, यानी पर्सनल डेवलपमेंट, यानी self improvement, positive thinking, productivity, time management, इन सारे डोमेन पे भी आप वीडियो कोर्सेज बना के सेल कर सकते हैं। इंसान जो है नया नया भाषा सीखना चाहता है तो यहाँ पे आप लैंग्वेज कोर्सेज भी कर सकते हैं। For example Spanish, French, Mandarin और अलग अलग लैंग्वेज, स्पोकन इंग्लिश पे भी आप वीडियो कोर्सेज बना के इसको ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। अल्टीमेटली क्या होता है कि जो Profitability है वो डिपेंड करता है, जैसे मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि मार्केट में कितना डिमांड है, आपके कंटेंट का क्वालिटी कैसा है, सब्जेक्ट मैटर, आपका एक्सपीरियंस कैसा है, एक्सपर्टीज कैसा है, डिलीवरी कैसा है, इसके ऊपर सारा चीज़ डिपेंड करता है। और इसी के ऊपर अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करके चलते हैं तो बहुत ही आसानी से आप यूजफुल और प्रॉफिटेबल एक वीडियो कोर्स बना के सेल कर सकते हैं। तो इसके बारे में अगर आप और जानना चाहते हैं वीडियो कोर्सेज कैसे तैयार करते हैं, अपने ऑनलाइन कोचिंग बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, तो आज ही हमारे साथ जुड़िए। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप हमारी टीम के साथ बात कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं और हेल्प पा सकते हैं ताकि आप अपने Online Courses को कैसे ग्रो कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, अपने कोचिंग बिजनेस को कैसे ग्रो कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, ये पूरा हेल्प हम आपको प्रोवाइड करते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट www.skillyogi.com पर जाके चेक कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेटिव आर्टिकल्स और कंटेंट हम हमने आपके लिए तैयार किए हैं ताकि आप अपने इनकम को बढ़ा सकें, अपने ब्रांड को बढ़ा सकें और फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बन सकें।